जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर आपको पावर ऑफ AI को यूटिलाइज करते हुए मैं ये बताने वाला हूँ कि कोडिंग को आसान अल्फाज के अंदर कैसे फाइंड आउट करना है और क्या आपको कोडिंग याद करने की ज़रूरत है? नहीं भाई, आज के दौर में नहीं ज़रूरत, किसी को भी नहीं ज़रूरत। प्रैक्टिस की ज़रूरत है, याद करने की नहीं ज़रूरत। और जो बंदा बार बार प्रैक्टिस करना जानता है, AI टूल्स का अच्छे से इस्तेमाल जानता है, उनको सब कुछ आज के दौर में ईजी लगेगा। एक मिसाल देता हूँ, कुछ लोगों का क्वेश्चन होता है कि हमें कोड याद करने चाहिए या हमें कोड याद नहीं होते, ये होता है तो हमें कोई ट्रिप टिप दे दें। मैं एक बात करता हूँ कि जब आपने एक दफ़ा फर्स्ट टाइम किसी रास्ते पे जाना होता है ना, किसी ऑफिस जाना होता है या स्कूल जाना होता है या किसी से मिलने जाना है या समहाउ आप कहीं पे जा रहे हैं, तो अक्सर औकात आपको गूगल मैप देखना पड़ जाता है। लेकिन एक ही रास्ते से जब आप 25 से 30 दफ़ा या 5 से 10 दफ़ा होके आते हैं तो आपको वो रास्ता रट जाता है, तो आप आंखें बंद करके भी फोन पे लगे हुए भी वहां पे पहुंच जाते हैं। So this is how the power of coding works. इंशाल्लाह इसकी और भी डिफरेंट एग्जांपल्स जो है मैं आपके सामने लेके आऊंगा, but for now we are going to see कि ये किस तरीके से काम करता है। ओके, तो आपने पोई डॉट कॉम और परप्लेक्सिटी डॉट ए आई इन दोनों के अकाउंट बना लिए होंगे। क्लाउड AI का भी मैंने आपको बताया था, वो भी बना लिया होगा। मैं बिंग AI को भी इनके पास ले आता हूँ, बल्कि मेरे पास जो है सेपरेट यहाँ पे ये ओपन है, ठीक है। अब हमने काम क्या करना है, हमने कोड को प्रॉम्प्ट को बना के इनको देना है और इनसे कोड मांगना है, ठीक है। लेट्स बिगिन। मैं यहां से न्यू थ्रेड बनाता हूं, मैं यहां पे लिखूंगा, कुछ चीजें लिखने वाला हूं, आप देखिएगा, फिर उसके तरीके, तरीके से आपको कोडिंग आ जाएगी। हम कर रहे हैं EDA, EDA कर रहे हैं ना। अब मैं यहाँ पे कहता हूं please show me the code, सबसे पहली चीज कॉमा लगा दिया। अब उसको हमने कह दिया please show me the code. इससे आगे क्या, हमने अब इसे बोलना है to perform EDA, EDA perform करना है, ठीक है। किसमें करना है, इन पाइथन कॉमा। हम अपना जो काम चाह रहे हैं एक ही प्रॉम्प्ट में उसे दे रहे हैं, in Python using basic libraries, ठीक है, like pandas, NumPy, matplotlib and seaborn, ये लाइब्रेरीज यूज करो, ठीक है। किस डेटा पे करना है वो बताना है, on the data set called या loaded by S N S dot load data set, और यहां पे आपने बता देना है कि किस तरीके से डेटा लोड करेगी, टाइटैनिक, ठीक है। Perform step by step EDA, and code should be refined, ठीक है। ये सारा कुछ हमने लिख दिया। ये एक प्रॉम्प्ट मैंने बनाया है, आप अपनी मर्जी से इससे पूछ सकते हैं, जितनी जिसको जैसे समझ है क्वेश्चन की वो वैसे पूछ सकता है, लेकिन एलिमेंट पूरे होने चाहिए। वो क्या है कि हमें कोड चाहिए, पहले उसे बता देना है किस चीज का चाहिए, पाइथन का, EDA का। फिर आपने लाइब्रेरीज का बता दिया, एंड देन आपने ये भी बता दिया कि डेटा कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। इसको बल्कि यहाँ पे अगर डीएफ भी लिखते हैं तो आपको समझना आसान हो जाएगा, लाइक दिस। अगर आप df is equal to S N S dot load data set लिख देंगे तो ये और भी आसान हो जाएगा। लिख दिया। अब इसके स्टार्ट में लिखना है act as a data scientist and, ठीक है। तो उसको हमने बता दिया कि तुम्हारा जो रोल है ना इस वक्त वो एज ए data science है, राइट। यहां तक समझ आ गई इस प्रॉम्प्ट की। ये बिल्कुल छोटा सा प्रॉम्प्ट है, मैंने यहाँ पे लिखा है, ये मैं आपको सेंड भी कर देता हूँ अभी, और ये मैं डिस्कॉर्ड में आपको सेंड करता हूँ, ठीक है, ताकि आपके पास ये सेव हो जाए, वहां से कॉपी करना आपको आसान हो जाता है, आप देख के लिख भी सकते हैं इसको। ओके, जब तक डिस्कॉर्ड मेरा रन हो रहा है, अब मैं इसको एंटर करता हूँ यहाँ से, लेट्स सी क्या होता है। मैंने एंटर किया है जी, ले जनाब आपके सामने वही चीजें आ रही हैं जो हमने देखी हैं, कुछ हमने अभी तक नहीं देखी जिसमें डिस्क्राइब का फंक्शन है, नल का फंक्शन है, सर्वाइव्ड आ गया, सो ऑन एंड सो फोर्थ। जरा चेक करें, एक प्रॉपर EDA आपको तकरीबन पूरा मिल रहा है ना, कुछ चीजें मिसिंग है ऑब्वियसली, लेकिन बाकी तो मिल रहा है ना आपको। क्या ख्याल है? आप लोगों का आंसर डिफरेंट भी हो सकता है, आप लोगों का आंसर टोटली डिफरेंट भी हो सकता है, क्योंकि ये एक प्रॉपर वे है। ओके, यहां तक समझ आई है आपको किस तरीके से आपने मांगना है इनसे, कैसे आपने चीजों को डिराइव करना है। अब आपको ये सारी की सारी चीजें तो समझ आ गई हैं। अब अगर मैं इसको कॉपी करूं, कॉपी कर लिया मैंने, इसको करता हूं डायरेक्टली मैं यहाँ पे paste, test dot I P Y N B के अंदर इसको मैं पेस्ट करता हूँ। मैंने सारे का सारा कोड एक ही दफा पेस्ट कर दिया, ठीक है, और मैं अब इसे रन करता हूँ। अगर कोई गलती हुई इसने मुझे फौरन बता देना है, और हमने क्या करना है, उस गलती को उठाना है, उठा के सेम बोट के अंदर दोबारा डाल देना है, चैट बोट के अंदर।
कहाँ पे गलती आई है वी विल सी दैट। यहाँ पे जी गलती है लाइन नंबर 47 में, जहाँ पे वो कह रहा है कि मीडियन के साथ आप इसको रिप्लेस कर रहे हैं एंड देन स्ट्रिंग को मेल के अंदर कन्वर्ट नहीं किया, something like that, value error 47 number line पे। तो मैं कोड में जाता हूँ, यहाँ से तीन डॉट्स पे क्लिक करके मैं लाइंस यहाँ पे शो करता हूँ and here you will see 47 number line हमारे पास ये आ रही है। इसके अंदर जो एरर है, ऑब्वियसली हमने, अम, चीज़ों को यहाँ पे जो हमने ऐड किया है एक्स और वाई को, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, we will see that one. या हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे इसने मीडियन के साथ फिल एन ए किया है, ये वाला, ठीक है, एज का मीडियन के साथ रिप्लेस किया है और एम्बार्क्ड को मॉड के साथ किया है, ठीक है। So this is fine but the error is this one. आपने क्या करना है, इसको कॉपी करना है, कॉपी करके देखिएगा यहीं से फॉलो अप के अंदर आपने इसको पेस्ट करना है और इसको रन करना है। ये आपको अब सोल्यूशन बता रहा है और अपडेटेड वर्जन ऑफ कोड बता दिया उसने, लेकिन पूरा कोड नहीं दिया। उसने बोला है कि मेल और फीमेल को हमने 0 और 1 की कोडिंग के अंदर कर दिया है आफ्टर दिस थिंग। तो आप या तो इसको ऐड कर दें या आप बोलें show me the complete code, ठीक है। तो आप उससे गुफ्तगू कर रहे हैं आप। तो ये कुछ चीजें इस तरीके से आपको कोडिंग की मिलती जाती हैं और एरर आते जाते हैं। जितनी दफा एरर आते जाएं आपने उठा के इसको कहते जाना है कि जी एरर है सेट करो, एरर है सेट करो, ठीक है। तो ये सेट करता जाएगा। अगर फिर भी कोई एरर आए so you need to do it again and again until the errors are resolved. मैं इसको फिर से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। ऑब्वियसली ये क्योंकि जाहिर बात है आप ऐसे काम कर रहे हैं जैसे आपको कोडिंग नहीं आती, तो समटाइम्स एरर फिर आ रही है। यहाँ पे मैं कहता हूँ show me the corrected complete code. उसने मुझे पुराना कोड दे दिया था, देखा वो फौरन माफिया मांगने लग गया, अपॉलोजीज फॉर द कंफ्यूजन। तो कम से कम ये माफिया भी मांगते हैं आपसे अगर कोई गलत चीज हो जाए। अब इसने ये वाली लाइन ऐड कर दी है and then I can just copy and go here paste. जब तक एरर आती जाएंगी मुझे बार बार पूछते रहना पड़ेगा क्या मसला है, अनटिल अनलेस मैं खुद से एरर्स को रिजॉल्व कर सकूं, ठीक है। अब उसने बोला ये वाले का भी मसला है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि ये हीट मैप के अंदर ही मसला है, वो हम नहीं बनाते ना, ये वाला हीट मैप मैं इसको बनाता ही नहीं हूं। अब इसको रन करके देखते हैं।
अभी भी इशू आ रहा है कोई, कौन सा इशू है? मैं यहाँ पे दोबारा वापस जाता हूँ। अब 59 पे है हमारे पास कैबिन, कैबिन का कॉलम ही नहीं है और वो उसको नीचे ड्रॉप करने में तुला हुआ है। ये है डेक का कॉलम, डेक का कॉलम। मैं डेक लिखता हूँ, नाउ इट्स फाइन, क्योंकि मुझे पता था कि डेक है, कैबिन नहीं है उसका नाम, लेकिन परप्लेक्सिटी को ये लग रहा था कैबिन है। So this is how you play with the numbers, this is how you play with the things, और आपके पास इस तरीके से चीजें आ जाती हैं। ये ना तो फाइनल EDA है, ये सारे का सारा EDA नहीं है। There are many many steps जो मिसिंग है। अब आपको कैसे पता चलेगा कौन से स्टेप मिसिंग है? उसके लिए आपने स्टेप वाइज पूछना है। कभी भी EDA कंप्लीट आपको नहीं देगा ये, you need to ask step wise, ठीक है। अब मिसाल के तौर पे हमारा एक काम रहता है, वो क्या है, हम यहां से इसे कहते हैं how to find outliers in age and fare column, please show me the code and show me the way to remove outliers. Let's run. अब हमने इससे पूछा हमारा मेन काम है आउटलायर्स को फाइंड करना और उसे रिमूव करना, तो कैसे करेंगे? ये जनाबे वाला आपके सामने उसने तरीका बता दिया, ठीक है। अब ये तरीकाकार क्या है, ये बेस्ट वे है किसी आउटलायर्स को रिमूव करने का। तो आप स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप कैसे चलेंगे? आप यहां से फॉर एग्जांपल इस कोड को कॉपी करते हैं। मैं पुराना EDA का सारे का सारा कोड जो है उसे रिमूव करता जा रहा हूं, मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। अब हम क्या कर रहे हैं, इन चार लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया, डीएफ को हमने यहाँ पे स्टोर किया और हम इस मेल फीमेल वाले को निकाल देते हैं सिंपली। हमारे पास एज का कॉलम है, डॉट क्वांटाइल लिख के आप 25% लिखते हैं तो आपका पहला क्वार्टाइल आ जाता है, Q1 आ जाता है। जैसे आप Q3 को लिखते हैं तो वो 75% क्वांटाइल, यानी कि 75% तक डेटा, 25% तक को कहते हैं Q1, 75% तक वाले को कहते हैं Q3, ऐसे ही है जी। और IQR क्या होती है, Q3 माइनस Q1। याद है आपको IQR का मैंने आपको एग्जांपल दी थी। अगर मैं यहाँ पे आपको दोबारा से IQR शो करवा दूं तो आपको बेहतर हो जाएगा अंदाजा। विया बॉक्स प्लॉट। और मेरा बेस्ट वे क्या होता है, जब मैंने किसी चीज को सीखना होता है, मैं यहाँ पे लिख के गूगल में इमेजेस पे क्लिक कर देता हूँ, ये रहा जी, ठीक है। तो Q1 हमने फाइंड किया which was this from here to here, और Q3 क्या है, मिनिमम से Q3 तक। तो हमने क्या किया, Q3 से जब Q1 निकालेंगे तो इंटर क्वार्टाइल रेंज नहीं आ जाएगी हमारे पास, प्लस माइनस।
क्या ख्याल है? अगर मेरा यहां से यहां तक Q1 है और यहां से यहां तक Q3 है, तो हम Q3 से Q1 निकालेंगे तो ये वाला हिस्सा निकल जाएगा and this one will remain there. इसको बोलते हैं IQR, इंटर क्वार्टाइल रेंज। तो अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो इसका फॉर्मूला ये है जो मुझे बॉट ने दिया है, ठीक है। हमने अब क्या करना है, हमने वो जो फॉर्मूला बनाया था Q1 minus one point five multiplied by IQR, उसको Q1 से नीचे लिख दिया, Q3 से ऊपर लिख दिया। तो इससे हमें क्या होगा, हमें लोअर बाउंड और अपर बाउंड का पता चल जाएगा कि अगर ये वाला पॉइंट आया तो इससे नीचे सारे के सारे आउटलायर हैं, ये वाला पॉइंट आया इससे ऊपर सारे के सारे आउटलायर हैं, यानी कि दोनों साइडों पे। अगर मैं आपको आउटलायर दोबारा दिखाऊं यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल ये देखिएगा, तो यहाँ पे अगर आउटलायर्स हम देखें तो कुछ इस तरीके से हैं, ठीक है। ये हमारा लोअर बाउंड है इस साइड पे, ये अपर बाउंड है, तो इसके बाहर और इससे नीचे, मतलब इससे ऊपर और इससे नीचे हमें पता होगा कि ये आउटलायर्स हैं। अब ये वाला बाउंड डिफाइन करने के लिए हमें इक्वेशन लिखनी पड़ेगी और ये वाला भी। तो हमने ये दोनों बाउंड्स डिफाइन किए। यहाँ पे बाउंड का मतलब है लिमिट, ठीक है। आई क्यू आर को डेढ़ गुना मल्टीप्लाई किया Q1 से नीचे माइनस करने के बाद, फिर Q3 से अप, तो ये हमारे पास ये चीज आ गई। फिर हमने क्या किया, आउटलायर्स एज का वो बना लिया। वो कैसे बनाया कि डेटा फ्रेम के अंदर, मैं इसको जूम इन करता हूं, डेटा फ्रेम के अंदर जहां पे एज जो है लोअर बाउंड से कम है, या दिस इज कॉल्ड या, और या एज जो है अपर बाउंड से ज्यादा है, यानी कि दोनों एक्सट्रीम में वो पॉइंट से बाहर वाला जो डेटा सेट है, this is our outliers, these are our outliers, not this is, तो वो हमारे आउटलायर्स हैं। तो हमने क्या किया, उनको प्रिंट कर दिया, ठीक है। वो कितने हैं, क्यों है, सब कुछ हम यहाँ पे देखते हैं। मैं नीचे वाले को अगली वे में ले जाता हूँ एक्स करके, इसको मैं रन करता हूँ, तो ये हमारे कुछ आउटलायर्स प्रिंट हो गए हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर आप गौर करें तो हमने क्या किया, आउटलायर एज के जो हैं वो यहाँ पे प्रिंट कर दिए, लोअर बाउंड से और अपर बाउंड वाले। और अगर हम इसी तरीके से फेयर के देखें तो ये हमारे पास फेयर्स के आ जाएंगे, ये फेयर के आउटलायर आ गए, ठीक है। मतलब फेयर जो एक लिमिट से ज्यादा है या लिमिट से कम है, ठीक है। यहां तक समझ आ गई आपको। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों को हमने प्रिंट कर लिया, अब इन दोनों को हम रिमूव कर सकते हैं। रिमूव कैसे करेंगे, हम रिमूव करेंगे, यहां पे देखें, हम लिखते हैं कि डेटा फ्रेम के अंदर जो चीजें लोअर बाउंड से ऊपर हैं, यानी कि लोअर बाउंड से इस साइड पे, ठीक है, greater than and equal to, या अपर बाउंड से इस साइड पे, ये सारा होगा हमारा ओरिजिनल डेटा, क्योंकि हमने बाहर वाला रिमूव करना है। तो जब हम ये सेंटर वाला सिलेक्ट कर लेंगे, यानी कि हम जब ये वाला डेटा सिलेक्ट कर लेंगे तो इसका मतलब है बाकी वाला खुद ब खुद ही रिमूव हो गया, स्लाइसिंग नहीं कर रहे हम। तो हम यही चीज यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। I will show you now. यहाँ पे चेक करें, हम क्या कह रहे हैं, एज जहाँ पे लोअर बाउंड से ज्यादा है एंड, अब एंड आ रहा है और नहीं आ रहा, और यहाँ पे हम कहेंगे अपर बाउंड से कम है। इसी तरह फेयर, तो जैसे हम इसको अपडेट करेंगे तो ये हमारे पास इसके आउटलायर जो हैं वो रिमूव होके फाइनल डेटा आ गया है, which is D F dot info. ये हमारे पास टोटल कितनी रोज बची हैं जी, अब कितनी एंट्रीज हैं हमारे पास, 606 एंट्रीज हैं, ठीक है। इंडिसेस अभी भी 890 इस वजह से आ रहे हैं क्योंकि बीच में से चीजें मिस हुई हैं, लास्ट वाला 890 ही हो सकता है, बट एंट्रीज आर 606, और आप देख सकते हैं कि सारी की सारी जगहों पे 606 आ रहा है हमारे पास, ठीक है। डेक को आप वैसे रिमूव कर देंगे। So this is how you can clean the data from outliers. तो हम इस तरीके से बोट्स को पूछते हैं कि हाँ भाई अब बताओ आगे क्या करना है, ठीक है। अब अगर हम इससे पूछें how to scale the data in DF, अगर आप स्केल करेंगे तो वो कैसे करेंगे, नॉर्मलाइज करेंगे तो वो कैसे करेंगे, फिल वैल्यूज करनी है तो वो कैसे करनी है। So you will ask one by one कि आपने करना क्या है, ठीक है। तो उस तरीके से आपका डेटा स्केल भी हो जाएगा and there are many other things जो आप EDA में कर सकते हैं। अगर मैं पूछूं how to fill N A values in a data, use the D F as example, तो मैं इससे पूछता हूं कि मैं फिल एन ए कैसे करूंगा, क्योंकि मुझे पता है EDA का इंपॉर्टेंट स्टेप है, तो इसने मुझे तरीका बता दिया। ये लें जी, आप मीन से कर सकते हैं और मीन से इस तरीके से कर सकते हैं। अगर आप पूछो कि is there any other way, तो आपको बताएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से इनसे पूछगिछ करके बॉट्स के साथ आप अपनी हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको नहीं पता कि बेसिक स्टेप्स क्या हैं, आपको ये भी नहीं पता चलना कि अब क्या चल रहा है यहाँ पे, आपको ये भी नहीं पता चलना कि EDA कंप्लीट हो गया कि नहीं हो गया। So you need to have all these steps जो मैंने आपको चार बताए थे, कंपैरिजन, रिलेशनशिप, कंपोजिशन और डिस्ट्रीब्यूशन। ये आपको पता होंगे तो आप सब कुछ कर सकेंगे, ठीक है। अब एक छोटी सी एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ जो आपको कमांड सभी को याद होनी चाहिए, that is very important command, और वो है जी summary statistics, D F dot describe. ये वाला जो फंक्शन है आप सभी को एक दफा याद होना चाहिए, और ये सिर्फ और सिर्फ आपके न्यूमेरिक डेटा पे लगता है, सिर्फ न्यूमेरिक पे। और ये आपको mean, standard deviation, minimum, 25% quartiles, 50%, 75 and maximum. तो यहाँ पे भी आप आई क्यू आर निकाल सकते हैं, but the other way is fine. तो मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन का आपको पता है, जिसको सेंट्रल टेंडेंसी एंड क्या बोलते हैं, वेरिएंस का एक वे है। और ये 50% क्या होता है, मीडियन, ऐसे ही है ना, मीडियन नहीं होता 50%। ओके, अच्छा, फिर आपके पास पी क्लास भी यहीं पे आ रहा है, सिबलिंग स्पाउस भी, पार्ट्स भी, फेयर भी। रीजन क्या है, वो इंटीजर है बट नॉमिनल भी हो सकते हैं और क्वांटिटी में। तो आपने क्या करना है, एज और फेयर को सिर्फ काउंट करना है यहाँ पे, बाकी आपके वो जो है पेरेंट चिल्ड्रन का नंबर या पी क्लास का नंबर, उसका आप कोई इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते, ठीक है, क्योंकि those are very specific numbers, right. अब अगर आप यहाँ पे देखें, यूनिक वैल्यूज अगर आप निकालें D F dot N unique, तो आप इस तरीके से देखते हैं, चेक करें पी क्लास, यहाँ पे पेरेंट चिल्ड्रन कह लो, आपके पास 7 यूनिक वैल्यूज हैं, उसका क्या मीन लेंगे, क्या मीडियन लेंगे आप, आप खुद सोचें, तो कोई सेंस नहीं बनती। इसी तरीके से आपका सिबलिंग स्पाउस 6 यूनिक वैल्यूज, इसका क्या मीन मीडियन लेना है, असल में एज का और फेयर का बनता है, ठीक है, वो सही न्यूमेरिक वैल्यूज है जो आपको मैंने फर्स्ट डे बताया था। तो इस तरीके से आप चीजों को देखते हैं and this is how you deal with the things. और जब आप चीजों को डील करना जान जाते हैं तब आपके चैट बोर्ड आपको फायदा देते हैं, अदरवाइज अगर आपको पता कुछ ना ना हो, चैट बोर्ड ने कुछ नहीं बताना। या तो आप ऐसा करें, चैट बोर्ड से बिल्कुल स्टार्ट से पूछें। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कहता हूँ show me the main steps of an EDA for data analysis. मैं इसको रन करता हूं, अगर ये मुझे सारे के सारे स्टेप बताता है तो दैट्स ग्रेट, नहीं बताता then I have to ask again. देखें इसने बताया जी पहला स्टेप है हमारा data cleaning, uh, collection, cleaning, univariate, bivariate, multivariate, फिर विजुअलाइजेशन एंड इंटरप्रिटेशन। क्या सिर्फ यही स्टेप है जी? इसके अलावा भी ब-, और भी है ना। तो आप इसको फिर पूछने का तरीका क्या होना चाहिए, and list all the steps within each of these steps as well. तो आपने पूछते जाना जब तक आपको आंसर सही नहीं मिलता, ठीक है। अब चेक करें, हाँ जी क्या ख्याल है, अब ज्यादा अच्छा आंसर नहीं मिल रहा आपको और विद रेफरेंस आ रहा है। सो डेटा कलेक्शन जो ऑलरेडी हम हमारे पास होता है, क्लीनिंग में मिसिंग वैल्यूज को हैंडल करते हैं, डुप्लीकेट्स को आप रिमूव करते हैं अगर डुप्लीकेट्स कोई आ जाए, handle outliers, transform data if necessary, फिर आप चेक करते हैं क्वालिटी को, ठीक है। ये वो चीजें हैं जो हमारे क्रूशियल स्टेप हैं डेटा क्लीनिंग के।
फिर यूनिवेरिएट एनालिसिस जो मैंने आपको कल बताया था, बाइवेरिएट, फिर मल्टीवेरिएट एंड देन विजुअलाइजेशन, और एट द एंड आप इंटरप्रेट करते हैं रिजल्ट को, ठीक है। अगर आप यहाँ पे फर्दर इसको बताते रहें कि show me the code for, यहां से उसी को उठाएं, रिमूव डुप्लीकेट्स, आप ये लिख दें तो आपको एग्जैक्ट कोड आ जाएगा। तो आप EDA पूरे का पूरा चैट बोर्ड से करवा सकते हैं, सिर्फ आपने कोड को सीखना है कि कोड क्या है। df dot drop duplicate, simply उसने पूरे के पूरे निकाल दिए। लेकिन आपको अक्सर औकात डुप्लीकेट्स रखने भी पड़ते हैं, या कोई यूनिक वैल्यू की बेस पे आप निकालते हैं या डिफरेंट अदर चीजों की बेस पे। सो आई मीन आपके पास हथियार है, जरूरी नहीं है इसको फोका चलाई जाना है आपने। फोके का मतलब पता है कि पता है नहीं, कोई एम है नहीं, बस चेक करने के लिए, ठीक है। So you need to use the power of chat GPT या जीपीटी एल्गोरिथम्स या इस तरह के जितने एल्गोरिथम है, and then you can see कि क्या चल रहा है। अच्छा, ये तो मैं, मुझे बार बार यहाँ पे आना पड़ रहा था। अब अगर मैं ब्लैक बॉक्स पे क्लिक करूं, यहां से मैं कोड चैट इसकी निकाल लूं, सो मैं यहीं पे पूछता जाता हूँ, क्या ख्याल है। इससे मैं पूछता हूँ how to remove duplicates from Titanic DF, यानी कि डेटा फ्रेम। तो इसने मुझे आंसर देना स्टार्ट कर देना है विदाउट एनी लॉगिन। अगर आप लॉगिन किए हुए हैं तो दैट्स ग्रेट। लें जनाब, तो आपको इसने प्रॉपर बता दिया कि इस तरीके से डुप्लीकेट आप रिमूव कर देते हैं। तो जहां जहां पे पूरी रोज डुप्लीकेट होंगी वो सारी निकल जाएंगी, ठीक है, और आपके पास डेटा आ जाएगा। फिर आप यहीं पे अगला स्टेप पूछ सकते हैं, यानी कि ये वाला जो था हमारे पास, how to transform the data and how to transform the data. देखिएगा इसने अब पूरा मीनिंग नहीं समझा हमारा, इसने सिंपली एज, हाइट और बाकी चीजों को लेके उसको डेटा को मेल्ट करना बताया। तो हमें ट्रांसफॉर्म को भी समझना है पहले कि ट्रांसफॉर्म क्या है। अगर मैं यहाँ पे कॉपी करके यहाँ पे लिखूं एक्सपेंड दिस वैल्यू, तो ये हमें और भी डिटेल में बताएगा ट्रांसफॉर्मिंग डेटा क्या होता है। स्केलिंग होती है उसमें, इनकोडिंग होती है, एग्रीगेशन होती है, फीचर इंजीनियरिंग होती है एंड डेटा इंप्यूटेशन, ठीक है। तो ये होता है ट्रांसफॉर्मिंग द डेटा, सही है। तो इस तरीके से आपको पहले टर्म्स का पता होना चाहिए कि हमने करना क्या है। अब आप इससे ट्रांसफॉर्म नहीं करना कहेंगे, आप कहेंगे स्केल करके दिखाओ। और जब आपको मेथड का पता होगा, आप कहेंगे जी स्कोर मेथड के साथ हम कैसे स्केल कर सकते हैं डेटा। अगर आपको मिन मैक्स स्केलिंग करनी है तो वो कैसे करनी है, इनकोड करना है तो उसके मेथड पता होना चाहिए कौन कौन से मेथड है इनकोडिंग के, एग्रीगेशन करनी है तो उसके मेथड का पता हो। तो आपने स्पेसिफिक पॉइंट बताना है प्रॉम्प्ट को हमेशा। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे कहता हूँ how to scale देखिएगा, how to scale the age data in Titanic using min max scaling method. Now we will see, देखिएगा जरा, एंड होपफुली ब्लैक बॉक्स हमें अच्छा रिजल्ट देगा, अगर नहीं देता तो we will move to another thing. ले जनाब, बिल्कुल एग्जैक्ट उसने हमें कोड दे दिया। तो जहां पे आपने स्केलिंग करनी है आप ये कोड यूज करें, आपका डेटा स्केल हो गया। ठीक है, नॉर्मलाइज करना है तो सेम, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे how to use, how to do the normalization of this same data using log transformation, देखिएगा तो ये आपको पूरा कोड दे देगा। तो आपको कोड याद रखने की जरूरत नहीं है, थ्योरी याद रखने की जरूरत है। समझ आ गई बात की जो मैं बार बार बता रहा हूं आपको? आपको थ्योरी याद रखने की जरूरत है, कोड की जरूरत नहीं है। यहीं से आप कोड कॉपी करें, यहाँ पे पेस्ट करें, आपके पास काम हल हो गया अपना। ठीक है, तो थ्योरी कैसे याद करनी है, कॉन्सेप्ट्स को समझ के। ठीक है, तो आपने पूछना है कि क्यों है, मतलब अब मैंने यहाँ पे लिख दिया लॉग ट्रांसफॉर्मेशन या नॉर्मलाइजेशन, ये हर चौथे बंदे को पता है नॉर्मलाइजेशन के मेथड है, लेकिन कर क्यों रहे हैं भाई, वजह क्या है? ठीक है, और आपको ये चीजें कैसे पता चलती हैं? बाय लर्निंग, बाय रीडिंग। जो मैंने आपको बुक्स बताई हैं अब उसके अंदर मैं एक दो बुक्स और ऐड कर रहा हूँ आज, और गिटहब पे आपको मिल भी जाएंगी। उन बुक्स के अंदर एक बुक है प्रॉपर जो सिर्फ और सिर्फ exploratory data analysis की है, और exploratory data analysis या डेटा रैंगलिंग जिसे हम बोलते हैं बेसिकली वो सेम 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 चीजें गिनी जाती हैं। वो एक प्रॉपर मेथड है, बुक्स लिखी हैं लोगों ने पूरी की पूरी। And is it it's it's not possible कि आप गिनती के पंद्रह दिनों के अंदर EDA पूरे का पूरा सीख जाएंगे। You need to work very hard. सीख सकते हैं, मैं ये नहीं कहता कि नहीं सीख सकते, you need to work very hard, बहुत ही ज्यादा मेहनत की जरूरत है, आपको बार बार कॉन्सेप्ट बनाने की जरूरत है। जैसे मैं कल कर रहा था कि अच्छा हमने ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, फलां क्यों नहीं किया। तो usually as a data analyst या AI app developer we are agents या इंस्पेक्टर्स जो डेटा के क्राइम्स को ढूंढते हैं, जो डेटा के अंदर जाके पूरे के पूरे शेरलॉक होम्स बने होते हैं, डिटेक्टिव हैं हम, डेटा में से चीजें डिटेक्ट करने वाले हैं। तो जितने आइडियाज हैं उतने ही कम है। जितना आप सोच सकते हैं डेटा के रिलेशनशिप निकालना या डेटा से इंसाइट निकालना, उतना ही बेहतर है। उसके लिए आपको मत मारनी पड़ेगी अपनी आपकी मत से मुराद ये है कि ज्यादा ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और AI प्रैक्टिशनर वो अच्छा होता है जिसको डेटा की सेंस हो, जिसको डेटा का नहीं पता ना यार, आपको डेटा अगर कोई भेज दे, आप उस पर AI ऐप बना देंगे, क्या वो सही चलेगी until unless you don't clean the data? कभी भी जिंदगी में नहीं चलेगी। मैं मिसाल दे देता हूँ, आपको मैं आमों के रेट का डेटा देता हूँ, एक पाकिस्तान का देता हूँ, ठीक है, आप उस पर ऐप बना दें और उस ऐप को मैं जर्मनी में ला के चलाऊं, क्या सही रिजल्ट देगा? बिल्कुल नहीं। रीजन बताऊं, यहाँ पे सात इशारिया नौ समथिंग यूरो के, यानी कि आठ यूरो लगा लें, और अगर उसको मल्टीप्लाई करें तीन सौ दस का यूरो है तकरीबन, पच्चीस सौ रुपये का तकरीबन आठ सौ नौ सौ ग्राम आम है पच्चीस सौ के। और मैं अगर पाकिस्तान के रेट वाली ऐप यहाँ पे प्रेडिक्शन के लिए ले आऊंगा तो गलत होगा। So we need to know the territory, we need to know the data, और फिर हम इस पे काम करते हैं, ठीक है। So these are all the things जो हमें मद्देनजर रखनी है। अभी ये कुछ भी नहीं है, रोजाना की बेस पे आपको इसी वजह से मैं बेबहा टिप्स दे रहा होता हूँ कि आपने कैसे AI की ऐप्स तक पहुंचना है। और आसान नहीं है ये AI की ऐप्स बना लेना कि बस हम मुंह उठाएं और बना लें। आपको क्या लगता है कि ये जो उबर और करीम बनी है, ये क्या स्टार्ट में इतना एग्जैक्ट प्रिडिक्ट कर रहे थे रिजल्ट्स अपने और प्राइस, अपनी प्राइस प्रेडिक्शन के यहाँ से वहां पे जाएंगे इतना किराया लगेगा? नहीं, स्टार्ट में बड़े बड़े इनको नुकसान भी हुए होंगे। और ऑब्वियसली जब डेटा ज्यादा आता है तो आप ज्यादा लर्न करते हैं। So there are many things involve. इंशाल्लाह आप ये सारी चीजें सीखेंगे। यहाँ पे मैं अपना लेक्चर जो है स्टॉप करता हूँ।